नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Purity of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, महाशिवरात्रि से पहले जो Pradosh का व्रत आता है, इस व्रत का हमारे शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व है। आज के दिन हम भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना करते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं। Pradosh काल में पूजा का विधान है तो हम Pradosh काल में भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं। अगले दिन फिर से महाशिवरात्रि के दिन हम भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं तो हमारी जो कामना होती है बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाती है। तो जो लोग भी महाशिवरात्रि के व्रत को करते हैं और महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं, कोई विशेष कामना है आपकी जो बहुत समय से अधूरी है, आज आपको चाहिए कि Pradosh के दिन ही भगवान शिव की पूजा आराधना करें। उसके बाद फिर महाशिवरात्रि के दिन तो आप करेंगे ही, लेकिन अगर आप व्रत नहीं भी करते हैं तो Pradosh के दिन आप भगवान शिव की विधिवत पूजा आराधना करें, इससे आपकी कामना बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाती है। और जो लोग Pradosh का व्रत कर रहे हैं उन्हें भगवान शिव की पूजा आराधना कैसे करनी है, आज कौन सा विशेष आपको उपाय करना है, कब से Pradosh की तिथि प्रारंभ हो रही है, समाप्त हो रही है, ये सभी बातें मैं आपको आज की इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ और बताने वाली हूँ एक बहुत ही अचूक उपाय जिसे अगर आप आज करते हैं तो भगवान भोलेनाथ की कृपा महाशिवरात्रि से पहले ही आपको हो जाएगी। तो ज़रूर देखें ये पूरी वीडियो और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि दूसरे लोगों तक भी इस वीडियो का लाभ प्राप्त हो। दोस्तों, बात करें Pradosh व्रत के बारे में तो सभी पापों से, सभी दोषों से मुक्ति दिलाने वाला है ये व्रत। ऐसा हमारे शास्त्रों में वर्णन है कि इस व्रत को करने से दो गायों के दान के बराबर का पुण्य फल प्राप्त होता है। तो जब आप ये व्रत करते हैं, विधि विधान से भगवान शिव की पूजा आराधना करें और सच्चे मन से, समर्पण भाव से अपनी प्रार्थना कहें, बहुत ही शीघ्र आपकी कामना पूर्ण हो जाती है। ये व्रत आप किसी भी कामना से कर सकते हैं। Pradosh का व्रत लोग ज़्यादातर संतान प्राप्ति की कामना के लिए करते हैं या फिर किसी को पुत्र प्राप्ति की इच्छा होती है, वो लोग इस व्रत को करते हैं। शीघ्र विवाह के लिए आप इस व्रत को कर सकते हैं और जीवन में किसी भी तरह की परेशानी है, कोई भी दुख है, आप इस व्रत को करें, बहुत ही शीघ्र समाप्त होता है। मानसिक रूप से आप बहुत परेशान हैं तो भी आपको Pradosh का व्रत करना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि चंद्रदेव ने सबसे पहले इस व्रत को रखा था और शीघ्र ही वो क्षय रोग से मुक्त हो गए थे। तो बहुत अधिक पुण्य फल देने वाला होता है Pradosh का व्रत। और इस बार जो Pradosh का व्रत है वो शिवरात्रि से पहले है, यानी बुधवार के दिन होगा, 10 मार्च के दिन। तो Budh Pradosh का हमारे शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व है। जैसे कि हर Pradosh के अलग अलग महत्व होते हैं, Pradosh का व्रत जिस दिन भी पड़ता है उसी दिन के हिसाब से उसका नाम होता है। Budh Pradosh का व्रत जो है सुख समृद्धि के लिए किया जाता है, घर में खुशहाली आए इसके लिए किया जाता है। शुभता का आगमन होता है Budh Pradosh का व्रत करने से और संतान की प्राप्ति होती है। अगर हम Budh Pradosh का व्रत करते हैं तो संतान को कोई भी तरह की परेशानी हो, इससे रक्षा होती है। तो हर तरह की अगर आपको संतान की रक्षा करनी है, कष्टों से छुटकारा चाहिए आपकी संतान को, तो आप ये व्रत कर सकते हैं। शीघ्र ही आपकी कामना पूर्ण होगी। तो आपको बुधवार से ये व्रत शुरू करना चाहिए। अगर शिक्षा में सफलता आपके बच्चों को चाहिए और अपने बच्चों के लिए ये व्रत कर रहे हैं तो आप बुधवार से इस Pradosh को शुरू करें और प्रार्थना करें, संकल्प लेकर ये व्रत शुरू करना चाहिए कि आप किस कामना से ये व्रत कर रहे हैं। बहुत ही शीघ्र आपके बच्चों की शिक्षा में सफलता मिलेगी, उनके बुद्धि में परिवर्तन होगा। अगर बच्चे गलत रास्ते पर चले गए हैं, Budh Pradosh का व्रत करें और बुधवार के दिन गणेश जी की विधिवत पूजा आराधना करें तो बच्चे सही मार्ग पर आ जाते हैं, सही रास्ते पर आ जाते हैं और उनकी स्मरण शक्ति बढ़ती है, शिक्षा में मन लगता है, एकाग्रता बढ़ती है। तो आप ये व्रत करें जिस भी कामना से, बहुत ही शीघ्र आपकी कामना पूर्ण होती है। Pradosh का व्रत जो कि भगवान भोलेनाथ को बहुत प्रिय है। और अब जो ये व्रत है महाशिवरात्रि से पहले, ये तो बहुत महत्वपूर्ण होता है पूजा के लिए भी, धन प्राप्ति के लिए, या आपकी कोई भी कामना हो, आज आप ये उपाय करते हैं, शीघ्र ही आपकी कामना पूर्ण होगी। आज आपको पूजा कैसे करनी चाहिए? प्रातःकाल जल्दी उठना है, जैसे हर त्रयोदशी में, हर Pradosh में आप करते हैं, जल्दी उठें, स्नान कर लें। स्नान के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें, भगवान शिव की आप पूजा करें, चाहे मंदिर जाकर कर सकते हैं, शिवालय जाकर जहां पूरा शिव परिवार हो वहां जाएं, शिव परिवार का अभिषेक करें, भगवान शिव का अभिषेक करें, विधिवत उनकी पूजा आराधना करें, धूप दीप नैवेद्य बिल्व पत्र, ये सभी चीजें जो भगवान शिव को प्रिय है उन्हें अर्पित करनी चाहिए। जो भी सामग्री आपके पास उपलब्ध है भगवान शिव को अर्पित करें, उनसे प्रार्थना करें, संकल्प लें कि किस कामना से ये व्रत कर रहे हैं। और पूरे दिन आपको व्रत रखना होता है। शाम के समय आपको फिर भगवान शिव की पूजा करनी है Pradosh काल में और उसके बाद आपको फल ग्रहण करना चाहिए। ये व्रत दोनों तरह से किया जाता है। कुछ लोग इस व्रत को फलाहार लेकर करते हैं और कुछ लोग जो है निर्जल भी इस व्रत को करते हैं। तो जैसी भी आपकी इच्छा है, जैसे आप व्रत रखना चाहते हैं या आपका शरीर जिस तरह से इस व्रत को रखने में सक्षम है, आप इस व्रत को रखें निर्जल या फलाहार के साथ। दोनों ही तरह से व्रत आपको पूर्ण फल देता है अगर आप श्रद्धा भाव से ये व्रत करते हैं तो। तो पूरे दिन व्रत रहें। शाम के समय चाहे तो आप मीठा अन्न खा सकते हैं और चाहे तो आप फलाहार कर सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो, क्योंकि व्रत ये दोनों तरह से होता है। और कुछ लोग शाम को अन्न खाते हैं, लेकिन कुछ लोग अगले दिन ही भोजन करते हैं। तो आपने जिस तरह से इस व्रत की शुरुआत की है, इस व्रत को उसी विधि से आगे भी कंटिन्यू करना होता है। आज Budh Pradosh है और, और Budh Pradosh के दिन भगवान गणेश की विधिवत पूजा की जाती है। जैसे कि शिव की पूजा करेंगे और शिव को सभी प्रिय वस्तुएं अर्पित करेंगे, तो भगवान गणेश की पूजा में भी उनकी प्रिय वस्तुएं उन्हें अर्पित की जाती हैं। जैसे कि आज भगवान गणेश की जब आप पूजा करते हैं, उन्हें दूर्वा अर्पित करें, दूर्वा की माला बनाकर आप अर्पित कर सकते हैं। 21 दूर्वा की माला और भगवान गणेश को पांच बूंदी के लड्डू अगर आप अर्पित करते हैं, चढ़ाते हैं उन्हें, लड्डू का भोग जो आपने लगाया है वो छोटे छोटे बच्चों में बांट दें, बहुत ही श्रेष्ठ फल की आपको प्राप्ति होती है, धन का आगमन होता है। भगवान गणेश को जब हम लड्डू और दूर्वा अर्पित करते हैं तो हमारे जीवन से हर संकट दूर होता है भगवान गणेश की पूजा से। तो आज आप भगवान गणेश की जब पूजा कर रहे हो तो उनको शुद्ध घी का भोग लगाएं गुड़ के साथ। गुड़ और शुद्ध घी का भोग लगाने से हर कामना पूर्ण होती है, माँ लक्ष्मी की कृपा होती है, स्थिर लक्ष्मी का वास होता है, क्योंकि भगवान गणेश को ये भोग बहुत प्रिय है। और जब हम ये भोग भगवान गणेश को अर्पित करते हैं, दूर्वा अर्पित करते हैं, पूजा करते हैं, उनके मंत्र का जाप करते हैं, ओम गं गणपतये नमः, इस मंत्र का जप कुछ समय जरूर करें आज, तो आपकी जो भी बिगड़े काम होते हैं आपके, वो सभी काम बनने लग जाते हैं और आपके जीवन में जो परेशानी होती है वो सभी परेशानी दूर हो जाती है, धन प्राप्ति के योग बनने लग जाते हैं। अगर आप इस तरह से भगवान गणेश की भी पूजा आराधना आज के दिन करते हैं तो भगवान शिव की पूजा जब आप करते हैं उसके साथ ही परिवार की पूजा पूरी करनी चाहिए। आप आज के दिन माँ गौरी को, मतलब माँ पार्वती को आप सुहाग की सामग्री अर्पित करें, सौभाग्य में वृद्धि होती है, धन में वृद्धि होती है। सुहाग की सामग्री में आपको लाल चुन्नी जरूर अर्पित करनी चाहिए। भगवान शिव की जब आप पूजा करते हैं, माँ पार्वती की पूजा करें तो उनके सिर पर आप लाल चुन्नी अर्पित करें, लाल चुन्नी चढ़ा दें, बहुत शुभ फल की प्राप्ति आपको होती है। और आज आपको मेहंदी ज़रूर अर्पित करनी चाहिए, चूड़ियाँ अर्पित करनी चाहिए। ये सभी सुहाग की सामग्री आप माँ पार्वती को अर्पित करें। अब अगर आप मंदिर नहीं जा सकते हैं तो सुहाग की सामग्री घर में अर्पित कर सकते हैं, जी हाँ कर सकते हैं। और वो सामग्री जो आपने घर में अर्पित की है वो आप किसी सुहागन स्त्री को दान कर दें। जो मंदिर में आप चढ़ाएंगे सामग्री वो तो आप वहीं छोड़कर आ जाएंगे, लेकिन घर में जो सुहाग की सामग्री अगर आप अर्पित करते हैं तो वो आप किसी सुहागन स्त्री को दान कर दें। इससे आपके जीवन में सौभाग्य की वृद्धि होती है, धन की वृद्धि होती है। तो आप ये ज़रूर करें उपाय आज के दिन अगर आप Pradosh का व्रत करते हैं तो। और आज आपको चाहिए कि आप सभी कामनाएं आपकी पूर्ण हो, भगवान गणेश की कृपा आपको मिल जाए और हर कामना आपकी पूर्ण हो। इसके लिए आप भगवान गणेश को आठ आंकड़े के फूल अर्पित करें और इससे आपके जीवन की हर विघ्न, हर बाधा दूर होती है। स्थिर लक्ष्मी का वास आपके घर में होता है। अगर आपकी कोई विशेष कामना है जो बहुत समय से अधूरी है और प्रयास करने के बावजूद भी पूरी नहीं हो रही है, तो महाशिवरात्रि से पहले जो ये Budh Pradosh है, भगवान गणेश की पूजा करते समय जब आप ये आठ आंकड़े के फूल अर्पित कर रहे हैं, आप भगवान गणेश से कहें, शीघ्र ही आपकी कामना पूर्ण होती है। आज आपको शिव मंदिर में विशेष उपाय जरूर करना चाहिए। ये उपाय अगर आप व्रत करते हैं तो भी कर सकते हैं, व्रत नहीं करते हैं तो भी कर सकते हैं। आज आप चाहिए कि आप शाम के समय, Pradosh काल के समय जब आप भगवान शिव के मंदिर जाएं, मंदिर जाकर भगवान शिव की पूजा करें तो विधिवत भगवान शिव का अभिषेक करें, उन्हें उनकी सभी प्रिय वस्तुएं अर्पित करें, धूप दीप नैवेद्य से उनकी पूजा करें, सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएं, फलों का भोग आप लगा सकते हैं, जो भी फल आपके पास अवेलेबल हो। चाहे तो आप घर से खीर बनाकर ले जाएं और मंदिर में ले जाकर अर्पित करें। चूरमा बनाकर भी भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। तो घर से बनाई हुई आप कोई भी वस्तु ले जाकर भगवान शिव को अर्पित कर दें। घर में नहीं बना रहे हैं तो आप मार्केट से भी मंगवा सकते हैं, जो भी मिठाई सफ़ेद मिलती है वो ले जाकर भगवान शिव को अर्पित करें। इससे आपकी कामना पूर्ण होती है। और आपको विशेष करना है ये कि आज आपको भगवान शिव को बिल्व पत्र जो अर्पित करना है उसमें आपको लिखना है ओम नमः शिवाय। सफ़ेद चंदन से ओम नमः शिवाय लिखें तीन बिल्व पत्र पर। तीन बिल्व पत्र आपको लेने हैं, तीनों पर आपको सफ़ेद चंदन से ओम नमः शिवाय लिखना है और वो ले जाकर भगवान शिव को अर्पित करना है। पूजा के बाद, अभिषेक के बाद आप ये तीन बिल्वपत्र ओम नमः शिवाय बोलते हुए और शिवलिंग पर अर्पित करें। बिल्वपत्र पर जो हिस्सा आपने लिखा हुआ है ओम नमः शिवाय, चिकने हिस्से पर लिखा जाता है और वो हिस्सा भगवान शिव की तरफ होना चाहिए, शिवलिंग की तरफ होना चाहिए। इस तरह से आप मंत्र जप करते हुए जब ये तीनों बिल्वपत्र अर्पित कर रहे हैं, आपकी जो भी कामना मन में हो वो कामना आप भगवान शिव से बोलें। ये समय इतना पवित्र होता है Pradosh Kaal का और प्रदोष का व्रत इतना श्रेष्ठ होता है कि इस समय में आप कोई भी कामना भगवान शिव से करते हैं बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाती है। तो ज़रूर करें आज आप ये उपाय। और ये उपाय आप व्रत करते हैं तो भी कर सकते हैं, नहीं करते हैं तो भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि त्रयोदशी तिथि कब प्रारंभ हो रही है। 10 मार्च की को दोपहर में दो बजकर चालीस मिनट से त्रयोदशी की तिथि प्रारंभ हो रही है और समाप्त हो रही है 11 मार्च को दो बजकर उनतालीस मिनट पर। तो Pradosh Kaal का जो समय है वो हमें 10 मार्च को मिलेगा। शाम के समय जो पूजा का समय होता है सूर्यास्त से एक घंटे पहले और एक घंटे बाद का, तो इस समय में पूजा की जाती है। और शाम की पूजा आप इस तरह से करेंगे कि भगवान शिव की आप पूजा आराधना विधिवत करें, मतलब हर चीज जो आपके पास संभव हो, उपलब्ध हो, वो सभी चीजें भगवान शिव को अर्पित करें। समर्पण भाव से भगवान शिव की पूजा आराधना करें। ये महाशिवरात्रि से पहले आने वाला प्रदोष है, जो सभी कामनाओं को पूर्ण करने वाला प्रदोष है। तो पूरे श्रद्धा भाव से भगवान शिव की आराधना करें, पूजा करें, उनके मंत्रों का जाप आप आज को आपको आज करना चाहिए, जैसे कि ओम नमः शिवाय, इस पंचाक्षरी मंत्र का जप कर सकते हैं, महामृत्युंजय मंत्र का जप कर सकते हैं। आज आपको चाहिए कि आप शिव चालीसा का पाठ करें, शिव सहस्त्र नाम का पाठ करें। भगवान शिव की पूजा में आज आपको विधिवत लगे रहना है। आज अगर आप पूरे समय भगवान शिव की आराधना करते हैं, उसके बाद जब आप कल शिवरात्रि के दिन पूजा करेंगे भगवान शिव की, और जो भी कामना आपकी होगी भगवान शिव की कृपा से वो कामना बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ कि इस Pradosh व्रत से संबंधित जो भी जानकारी मैंने आपको दी है आपको ज़रूर अच्छी लगेगी, आपको इससे लाभ अवश्य होगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो आपको अच्छी लगती है तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कर लीजिए, इससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।